हेलो नमस्कार जी, आप सभी का YouTube channel education knowledge TV पे हार्दिक स्वागत करता हूं। कैसे आप सभी? जी हां, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है। जी हां, गांधी जयंती के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। जी हां, बहुत ही ज़बरदस्त खुशखबरी, सबसे तगड़ा ऐलान। आने वाले सोमवार 2 अक्टूबर 2023 से गांधी जयंती पर मिला है आपको सबसे बड़ा तोहफा। दो करोड़ से ज़्यादा लोगों को फ्री मकान की जो सौगात है वो दी गई है। उसके साथ साथ हम बात करेंगे 25 लाख रुपए तक का आपको लाभ किस प्रकार मिलेगा। वहीं अचानक से BPL राशन कार्ड धारकों के लिए तीन जो नए नियम है वो लागू कर दिए गए हैं भाई आज से ही, और आप सभी को सोमवार से इनका फ़ायदा मिलेगा। पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, देखिएगा वीडियो का अंत तक। वीडियो को लाइक नहीं तो लाइक करेंगे, चैनल को करेंगे सब्सक्राइब, वह अपने गांव, शहर या राज्य का नाम जरूर कमेंट करेंगे ताकि आपके गांव, शहर या राज्य से जुड़ी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचाने का कार्य करें। आप सभी को मैं बता दूं, गांधी जयंती के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्रम, जी हां, आपको मैं बता दूं कि आपको सफाई अभियान के साथ साथ और भी बहुत सी सौगातें दी है। यहाँ पर आप सभी को मैं बता दूं, तकरीबन दो करोड़ लोगों के जो मकान हैं वो पास कर दिए गए हैं। अभी तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आवास योजना, जी हाँ, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत तकरीबन चार करोड़ से ज़्यादा घर अब तक परिवारों को, गरीब परिवारों को बांटे जा चुके हैं पूरे देश भर में। वहीं दो करोड़ और घरों को मंजूरी दे दी है भाई। जी हाँ, बहुत बड़ी खुशखबरी। वहीं मैं आपको बता दूं, जिन्हों की दूसरी या पहली किस्त जारी होनी थी उनकी अब एक तारीख को ना होकर के सोमवार को जारी की जाएगी। जी हाँ, एक तारीख को संडे था, सोमवार को अब ये जो किस्त है ये जारी की जाएगी। गांधी जयंती के मौके पर आपकी जो किस्त है बैंकों में जारी कर दी जाएगी। तकरीबन नब्बे हज़ार रुपये से एक लाख चालीस हज़ार रुपये आपको मिलेंगे भाई। मकान मरम्मत के पैसे अलग मिलने हैं, वहीं मकान बनाने के जो पैसे हैं वो अलग मिल रहे हैं। वहीं आपको बता दूं, डॉक्टर बी आर अंबेडकर आवास नवीनीकरणीय योजना के तहत मकान मरम्मत के अस्सी अस्सी हज़ार रुपये आपको मिल रहे हैं। वहीं प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी, इसके लिए आपको मकान बनाने के लिए दो लाख साठ हज़ार रुपये आपको मिल रहे हैं। आपकी जो राशि है तीन किस्तों में जारी की जा रही है सरकार की तरफ से भाई। दो करोड़ घरों को मंजूरी दी गई है। अब कोई भी ऐसा शख्स नहीं होगा जिसके सर पर छत नहीं है भाई। ठीक है, आपको मैं बता दूं, बहुत से ऐसे भी परिवार थे जो अपने घर बारों को छोड़ करके दूसरे, जी हाँ, दूसरे राज्यों में जा कर के रह रहे थे, किराए पर रह रहे थे। अब किराए पर भी रहने की आपको जो ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सरकार आपको खुद वहाँ पर भी आपको मकान बना कर देगी। ऐसी कुछ योजना भी सरकार लेके आ रही है। सबसे बड़ी खुशखबरी, मकान मरम्मत व मकान के नए पैसे भाई।
उसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ 25 लाख रुपए तक का आपका जो बीमा है वो सरकार ने कर दिया है भाई। इसको 10 लाख रुपए से बढ़ा करके चिरंजीवी योजना के तहत, जी हाँ आपको मैं बता दूँ, चिरंजीवी योजना के तहत अब आपको 25 लाख रुपए तक का आपका जो बीमा है सरकार ने कर दिया है। वही 25 लाख रुपए तक का आप चिरंजीवी कार्ड से इलाज भी करवा सकते हैं। वहीं भारत सरकार ने आयुष्मान भारत कार्ड में पाँच लाख रुपए से बढ़ा करके सात लाख रुपए करने की जो प्रक्रिया है उसको भी आरंभ कर दिया है। वही चिरंजीवी योजना कांग्रेस शासित प्रदेशों में चल रही है। वहीं आयुष्मान भारत योजना पूरे देश भर में चल रही है। वहीं अगर आपका नाम भारत आयुष्मान योजना में नहीं भी है, फिर भी आप अपना राशन कार्ड के जरिए आयुष्मान भारत कार्ड बनवा सकते हैं भाई। ठीक है, इसकी नई लिस्ट भी सरकार ने अपलोड कर दी है। तकरीबन पूरे देश भर में 1500 से ज़्यादा हॉस्पिटल और ऐड किए गए हैं, जो कि अच्छी क्वालिटी के हॉस्पिटल हैं, उनको अब ऐड किया गया है। सबसे बड़ी खुशखबरी है भाई, आयुष्मान भारत के जितने भी लाभार्थी हैं उनको अब सात लाख रुपए तक का इसमें लाभ मिलने वाला है। वहीं अगली बड़ी खबर की बात करेंगे, BPL राशन कार्ड धारकों के लिए तीन जो नए नियम हैं उनको लागू कर दिया है। जी हां, आपको मैं बता दूं, 30 सितंबर लास्ट डेट रखी गई थी आधार कार्ड को राशन कार्ड के साथ लिंक करने की। भाई अगर ऐसा बहुत से उपभोक्ताओं ने नहीं भी किया था तो उनको उनके राशन कार्ड निरस्त किए जा सकते थे, लेकिन सरकार ने इस डेडलाइन को आगे बढ़ा दिया है। तकरीबन आपको मैं बता दूं 31 अक्टूबर तक अब आप अपने राशन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक करवा सकते हैं। आपको ये करवाना ज़रूरी है, अन्यथा आपका जो राशन है वो बंद भी किया जा सकता है। वही प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत बहुत से ऐसे लाभार्थी थे जो कि दो दो राज्यों में अपना राशन ले रहे थे। अब सरकार ने आधार कार्ड को राशन कार्ड के साथ लिंक करके इन फर्जीवाड़े पर अंकुश लगाया है। वही मैं आपको बता दूं, अब आप 31 अक्टूबर तक आधार कार्ड को राशन कार्ड के साथ लिंक करवा सकते हैं। दूसरी जो सबसे बड़ी खबर है, राशन कार्ड उपभोक्ताओं के लिए सोमवार से आपको तीन राशन मिलेंगे भाई, सोयाबीन ऑयल, आपको सरसों का तेल या फिर आपको रिफाइंड ऑयल। इन तीनों ऑयल में से एक ऑयल आपको मिलेगा। चीनी आपको मिलेगी बारह रुपये प्रति किलो के हिसाब से। वहीं आपको जो चने की दाल है आठ रुपये प्रति किलो के हिसाब से काफ़ी सारे राज्य दे रहे हैं। वही काफ़ी सारे राज्य आपको फ्री भी मुहैया करवाएंगे। जी हाँ, बड़ी खुशखबरी है। उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, अगली जो बड़ी महत्वपूर्ण खबर है, जिन भी राशन कार्ड आपका बना हुआ है और आपके घर में अभी भी बिजली नहीं है, ध्यान दीजिएगा, बिजली को लेकर मोदी सरकार लगातार सख्त है भाई। सभी परिवारों को मुफ्त बिजली व फ्री कनेक्शन देने के लिए चरणबद्ध तरीके से काम कर रही है। जितने भी लाभार्थी हैं जिन्होंने अभी भी बिजली नहीं लगवाई थी, वो अपना आवेदन दे सकते हैं, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी भाई, ठीक है। और आपको BPL राशन कार्ड के ज़रिए आपको बिजली का जो कनेक्शन है वो दे दिया जाएगा, ताकि आप अपना जो घर है उसको जगमग करा सके भाई। वहीं काफ़ी सारे राज्यों ने BPL राशन कार्ड धारकों के जो बिजली के बिल थे काफ़ी लंबे समय से जो पेंडिंग चले हुए थे भाई, उनको आधे माफ़ भी कर दिए भाई। जी हाँ, आपको मैं बता दूं आधे माफ़ कर दिए हैं और सोमवार से नया पोर्टल खोला जाएगा जिसमें आप अपना आधा बिल सरकार को पे कर दीजिएगा और आधा बिल आपका जो बच जाएगा वो आपको सरकार खुद भर देगी भाई, ठीक है। वहीं राशन कार्ड उपभोक्ताओं का आपके पास है और बिजली का कनेक्शन भी आपके पास है तो आपको एक खुशखबरी और है, आप 10 एलईडी बल्ब आप ले सकते हैं अपने राशन कार्ड पर और अपने घर को जगमग कर सकते हैं और बिजली की बचत भी कर सकते हैं आप अपनी एलईडी बल्ब के जरिए भाई। वही मैं आपको बता दूं, अगली जो बड़ी खबर है, कमर्शियल गैस सिलेंडर जैसे ही दो सौ रुपये एक अक्टूबर से बढ़ाए थे दाम, आप सभी जानते हैं दो सौ नौ रुपये कमर्शियल गैस सिलेंडर पर घट बढ़ाए थे। अब मोदी सरकार ने क्या किया है कि तकरीबन चार सौ पचास रुपये में ही, ओनली चार सौ पचास रुपये में ही आपको एलपीजी गैस सिलेंडर मुहैया करवाया जा रहा है और बीजेपी शासित प्रदेश में भाई। जी हाँ, आपको मैं बता दूं, जितनी भी लाडली बहना योजना के तहत लाभार्थी महिलाएं हैं उनको चार सौ पचास रुपये में LPG gas cylinder Madhya Pradesh government देने का काम कर रही है। आपको मैं बता दूं, इसके लिए अभी भी आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है तो आप करवा सकते हैं लाडली बहना योजना के तहत। इसमें तकरीबन बारह सौ पचास रुपये हर महीने महिलाओं को अलग से दिए जा रहे हैं, वहीं चार सौ पचास रुपये में एलपीजी गैस सिलेंडर भी दिया जा रहा है। वहीं उज्ज्वला टू पॉइंट ओ के तहत फ्री भी एलपीजी बांटी जा रही है, वो तो पूरे देश भर में बांटी जा ही रही है। ये कुछ बड़ी योजनाएं थी जो कि आने वाले गांधी जयंती पर लागू की जा रही है। आप चैनल पर बने रहें, सब्सक्राइब कर ले, आने वाली और जो भी योजना होगी सबसे पहले आपको जानकारी मिल जाएगी। धन्यवाद।